So friends welcome to Fermion Classes और आज हम लोग देखेंगे भारत की वन स्थिति रिपोर्ट के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स। तो भारत की जो पर्यावरण की वन और जलवायु परिवर्तन की जो रिपोर्ट है वो भारतीय वन सर्वेक्षण द्वारा प्रत्येक दो वर्ष में निकाली जाती है। तो ये 2021 में निकाली गई थी, इसके पहले 2019 में निकाली गई थी। तो हम लोग 2021 के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देख रहे हैं। तो सर्वप्रथम जो रिपोर्ट आई थी वो उन्नीस सौ एट्टी सेवन में आई थी, 1987 में आई थी। और I F S I दो हज़ार इक्कीस ये जो रिपोर्ट है इस साल की वो सत्रहवीं रिपोर्ट है। भारत के सत्रह राज्यों में तैंतीस फीसदी से अधिक क्षेत्रफल में वन है। मतलब कि जो इस सर्वेक्षण का जो मेन टारगेट, वो ये टारगेट यही है कि पूरे भारत में हर राज्य में तैंतीस परसेंट से अधिक वन का क्षेत्रफल हो। तो अभी तक भारत में सिर्फ सत्रह राज्य ऐसे हैं जिसमें तैंतीस प्रतिशत से अधिक क्षेत्रफल में क्या है, वन है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगर हम लोग भारत में वन आवरण की बात करें तो वन आवरण भारत में इक्कीस दशमलव सात प्रतिशत है, जो कि होता है सात लाख तेरह हज़ार सात सौ एट्टी नाइन किलोमीटर स्क्वायर। और दो वर्ष में अगर वृद्धि देखें तो जीरो दशमलव दो दो प्रतिशत हुई है, जो कि पंद्रह सौ चालीस किलोमीटर स्क्वायर है। क्षेत्रफल के अनुसार वनावरण वाले राज्य की अगर बात करें तो जो सर्वाधिक वनावरण है वो मध्य प्रदेश में हुआ है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश में, फिर छत्तीसगढ़ में, और सबसे कम हुआ है हरियाणा में, फिर पंजाब में और फिर गोवा में। अब हम लोग क्षेत्रफल के अनुसार बात कर लेते हैं। तो क्षेत्रफल के अनुसार आ, ये सब हम लोग हो जाएगा। प्रतिशत के अनुसार बात कर लेते हैं। तो प्रतिशत के अनुसार वनावरण वाले राज्य हैं तो सबसे ज़्यादा वनावरण लक्षद्वीप में है प्रतिशत के अनुसार, और उसके बाद कहाँ पे है, मिजोरम में। तो अगर हम लोग पूछें स्टेट में सबसे ज़्यादा कौन है तो वो मिजोरम है, और यूनियन टेरिटरी में तो लक्षद्वीप है ही। आइए आगे बढ़ते हैं। अब वन आवरण में आवरण में वृद्धि करने वाले राज्य हम लोग देख लेते हैं। तो वन आवरण में वृद्धि वाले राज्य है, सबसे ज़्यादा वन आवरण में वृद्धि हुई है कहाँ पे, आंध्र प्रदेश में, फिर तेलंगाना में, फिर कहाँ पे, उड़ीसा में। और इसी में अगर हम लोग वन क्षेत्रफल में कमी वाले राज्यों को देख लें तो सबसे कम वनावरण है अरुणाचल प्रदेश में, फिर मणिपुर में, फिर कहाँ पे है, नागालैंड में। अब हम लोग वृक्षों की बात कर लेते हैं। तो भारत में अगर वृक्षों की बात करें तो नौ दो दशमलव नौ एक प्रतिशत एरिया किससे घिरा हुआ है, वृक्षों से घिरा हुआ है, और जिसमें जीरो दशमलव सात छः प्रतिशत की क्या हुई है, वृद्धि हुई है। ठीक है, अगर वनावरण की बात करें तो इसे इक्कीस दशमलव सात एक प्रतिशत वनावरण है, वृक्षावरण है दो दशमलव नौ एक प्रतिशत। ध्यान दीजिएगा, टोटल अगर हम लोग बात करें वनावरण की और वृक्षावरण को मिला के टोटल जो वृक्ष हैं वो लगभग चौबीस दशमलव छः दो प्रतिशत भारत का क्षेत्रफल क्या करते हैं, एक्वायर करते हैं। आइए अब आगे बढ़ते हैं।
अगर हम लोग मैंग्रोव वन की बात करें तो मैंग्रोव वन जो है वो भारत का जीरो दशमलव एक पाँच प्रतिशत, भारत का जीरो दशमलव एक पाँच प्रतिशत क्या करता है, एक्वायर करता है। अगर मैंग्रोव की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो मैंग्रोव वन है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, वेस्ट बंगाल में है, और उसके बाद कहाँ है, गुजरात में। सबसे ज़्यादा वृद्धि की बात करें तो उड़ीसा में सबसे ज़्यादा क्या हुआ है, दो साल में सबसे ज़्यादा क्या हुआ है, मैंग्रोव फॉरेस्ट की में वृद्धि हुई है। तो फ्रेंड thank you. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और कमेंट करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।